प्रेग्नेंसी के दौरान अगर आयरन की गोली खाते हुए आपको भी उल्टी आती है, आपका मन ख़राब होता है, आपका जी मिचलाता है, तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप जो हैं उल्टी आने से अपने को बचा सकते हैं और आपकी आयरन की गोली आपको पच भी जाएगी इजीली। सो वीडियो इम्पॉर्टेंट है ताकि जो आयरन की जो यूज़फुल चीज़ें हैं, यूज़फुल जो उससे हमें फ़ायदे होने वाले हैं, वो हमारी बॉडी को मिल सकें और आयरन की जो गोली है उसको ना लेने से जो हमारे शरीर को नुकसान होने वाला है उससे भी हम बच सकें। सो वीडियो इम्पॉर्टेंट है, वीडियो को एंड तक देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो बात करते हैं कि हमें आयरन जो है वो क्यों लेना चाहिए। देखिए, सबको पता है कि जो आयरन है अगर हम वो ना लें तो हमारे शरीर में खून की कमी हो जाती है, जिसको हम अनीमिया बोलते हैं। प्रेग्नेंट लेडीज़ को स्पेशली जो है खून की कमी हो जाती है क्योंकि उनके अंदर शरीर में एक और जान जो है बनप रही है। तो ऐसे में आयरन लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आयरन का सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट काम ये है कि ये हीमोग्लोबिन बनाता है, जिसको एच बी बोलते हैं, और उसका काम होता है लंग्स से हम सारी ऑक्सीजन को लेना और बॉडी के डिफरेंट पार्ट में सप्लाई करना। जब आपकी हीमोग्लोबिन कम बनती है तो आपकी ऑक्सीजन जो है पूरी बॉडी में सप्लाई उसकी नहीं हो पाती है, जिसके कारण आपको थकावट महसूस हो सकती है, हेयर लॉस हो सकता है और आप कोई भी काम करेंगे तो आप जल्दी थक जाएंगे। आपको फ्यूचर में डिलीवरी के बाद बैक एक हो सकता है, आपकी हड्डियाँ कमज़ोर हो सकती हैं, आपके बच्चे में भी खून की कमी हो सकती है, आपके आँखों के नीचे डार्क सर्कल्स हो सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आयरन की कमी से हो सकती है और कई बार तो जो है बेहोश भी हो जाते हैं इससे। तो ऐसे में आयरन की टैबलेट रेगुलर लेना प्रेगनेंसी के दौरान बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। बात करते हैं कब से लेनी चाहिए। जैसे ही आपका फर्स्ट ट्राइमेस्टर ख़त्म होता है, चौथे मंथ से आपको आयरन की टैबलेट रेगुलरली लेनी चाहिए और ये आपको लेनी है जब आपकी डिलीवरी हो गई है उसके भी एटलीस्ट थ्री मंथ्स तक। अगर आपकी नॉर्मल डिलीवरी हुई है और अगर आपका सिजेरियन हुआ है तो आपको सिक्स मंथ्स तक डिलीवरी के बाद भी आयरन लेनी चाहिए, क्योंकि डिलीवरी के बाद भी हमारी बॉडी से बहुत ज़्यादा ब्लड लॉस हो जाता है, उसको रिकवर करने के लिए हमें आयरन और कैल्शियम लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। कुछ बातें हम हम डिस्कस करते हैं जो आयरन और कैल्शियम को लेते हुए ध्यान रखनी चाहिए। कभी भी आपको आयरन और कैल्शियम साथ में नहीं लेना चाहिए, दोनों के बीच में चार से छः घंटे का गैप होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आयरन और कैल्शियम को आपको पानी से ही लेना चाहिए, पानी से ही लेना चाहिए हमेशा। आयरन को जब भी आप ले रहे हैं उसके एक घंटे ना पहले और ना ही आपको बाद में दूध से बनी कोई भी चीज़ नहीं लेनी और ना ही दूध पीना है, क्योंकि अगर आप आयरन के साथ दूध ले रहे हैं तो वो आयरन को बॉडी में एब्जॉर्ब नहीं होने देता है। तो इस चीज़ का भी आप ख्याल रखिए। और आपको ये जो दवाई है आयरन की दिन में एक बार ही लेनी, एक को ले लेनी है, चाहे आप सुबह लीजिए चाहे आप शाम को लीजिए। ये तो थी बातें कि आपको क्या क्या चीज़ें हैं जो आयरन को लेते हुए ख्याल रखनी चाहिए। अब बात करते हैं कि अगर आपका उल्टी आ रही है आपको आयरन की गोली खाते हुए, जो प्रेगनेंसी के दौरान मैक्सिमम लेडीज़ को हो जाती है, आपका जी ख़राब हो रहा है, आपको वॉमिटिंग हो रही है, आपको नोज़िया हो रहा है, हाँ, तो ऐसे में आप क्या करें कि आपको आयरन की गोली पच जाए। और ऐसे में आयरन की गोली खानी भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। तो क्या किया जाए? सबसे पहली चीज़ जो बहुत ही इजी है, सब कर सकते हैं, वो है कि जब भी आप आयरन की गोली खा रहे हैं तो आप खाने के बीच में खाइए। ऐसा नहीं करना कि आपने खाना खा लिया उसके बाद आप गोली खा रहे हैं, नहीं। आपने जैसे एक चपाती खा ली, उसके बाद आप आयरन की गोली खा लीजिए, उसके बाद आप दूसरी चपाती खा लीजिए। मतलब जब भी आप खाना खा रहे हैं उसके बीच में अगर आप आयरन की गोली लेंगे तो आपको उल्टी नहीं आएगी। ये मैं आपको बता रही हूँ क्योंकि ये मैंने पर्सनली ट्राई किया है और मेरी मदर ने मुझे ये बोला था कि मैंने उनको बताया था जैसे कि मुझे आयरन की गोली पच नहीं रही, मुझे उल्टी आ जाती, तो उन्होंने मुझे बताया था कि खाने के बीच में आयरन की गोली लो और उससे आपको उल्टी नहीं आएगी। डे थर्ड से मैंने ये स्टार्ट कर दिया था। पहले दो दिन मैं उल्टियाँ करती रही आयरन को खा के, और डे थ्री से मैंने ये आयरन की गोली खाने के बीच में खानी स्टार्ट की। तब से लेके जब तक मैंने प्रेगनेंसी के बाद भी सिक्स मंथ्स तक जो है आयरन खाई, मुझे कभी भी उल्टी नहीं आई। तो ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, आप ट्राई ज़रूर करिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको इससे फ़र्क पड़ रहा है कि नहीं। नेक्स्ट चीज़ है जिससे आपका जो है उल्टी आ रही है वो कम हो सकती है, वो है कि अगर आपको गोली खाने से उल्टी आ रही है तो आप जो आयरन के सिरप होते हैं वो भी ट्राई कर सकते हैं। वैसे ये जो सिरप होते हैं ये बच्चों के लिए बने होते हैं, जो दवाई जो है गोली नहीं ले सकते उनके लिए बने होते हैं। लेकिन अगर आपको गोली से प्रॉब्लम हो रही है तो आप सिरप ले सकते हैं। सिरप का एक नुकसान यही होता है कि उससे जो आपकी टंग है उसका जो कलर है वो चेंज हो जाता है, ब्लैक लगेगा आपको, लेकिन उससे घबराने वाली कोई भी बात नहीं है, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आप सिरप भी ले सकते हैं अपने डॉक्टर से पूछ के। अगली चीज़ है जिससे आपका अगर मन ख़राब हो रहा है आयरन की गोली खाते हुए तो आप बच सकते हैं, वो है कि आप ब्रांड चेंज करके सक, देख सकते हैं दवाई का, क्योंकि मार्केट में जो है अलग अलग सॉल्ट की आयरन की बहुत सारी जो ब्रांड्स की टैबलेट्स हैं वो अवेलेबल हैं। तो अगर आपको एक सॉल्ट और एक ब्रांड कोई पर्टिकुलर पच नहीं रहा है तो आप सॉल्ट को चेंज करके भी देख सकते हैं, शायद आपको दूसरा सॉल्ट पच जाए। तो ये तीन चीज़ें हैं जिनको आप ट्राई कर सकते हैं अगर आपको आयरन जो है वो वैसे गोली खा के नहीं पच रही है, आपका मन ख़राब हो रहा है। तो <laughs> अगर आपको इस चीज़ से हेल्प मिली हो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। किसी और को इसके अलावा पता हो कि और कैसे आयरन की गोली को पचाया जा सकता है ताकि जो प्रेग्नेंट लेडीज़ है उसको इजीली पचा ले और उनका मन भी ख़राब ना हो, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ताकि बाकी भी सब लेडीज़ को उससे हेल्प मिल सके। आई होप आपको वीडियो यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। वीडियो अगर अच्छी लगी हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको मेरी आने वाली प्रेगनेंसी से जुड़ी और भी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाए। ये वाली वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching.